shivpuri में चार फीट लंबे रसेल वाइपर सांप का रेस्क्यू चार दिन से लगातार कॉलोनी में दिखाई दे रहा था। सर्प मित्रों ने देर रात पकड़ा। कोलारस कस्बे की एक कॉलोनी में रविवार रात चार फीट लंबे सांप को सर्प मित्रों ने रेस्क्यू किया है। पिछले चार दिनों से सांप कॉलोनी में देखा जा रहा था, जिसमें कॉलोनी वासियों में दहशत का माहौल था। सांप की प्रजाति रसेल वाइपर थी। कोलारस रेलवे स्टेशन रोड की ठाकुर बाबा कॉलोनी के रहने वाले विजय कबीरपंथी ने बताया कि एक सांप चार दिनों से रोजाना शाम को कॉलोनी में दिखाई दे रहा था। रहवासियों के एकत्रित होने के बाद वह झाड़ियों में गायब हो गया जाता था, जिससे लोगों में दहशत थी। विजय ने बताया कि रविवार रात ये सांप कॉलोनी में एक चबूतरे पर दिखाई दिया, जिसकी सूचना तत्काल बदरवास के रहने वाले सर्पमित्र संदीप और दिनेश चंदेल को दी गई। उन्होंने मौके पर पहुंचकर सांप का रेस्क्यू किया। सर्पमित्र संदीप और दिनेश ने बताया कि सांप की लंबाई चार फीट है और प्रजाति रसेल वाइपर है।